Hey everyone, welcome back to my channel BL Manga Lovers. तो चलो फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाइस। इस चैप्टर को लाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया तो I am really sorry guys. So please इसका प्रीवियस चैप्टर जाके प्लेलिस्ट में चेक कीजिएगा। आप लोग प्लेलिस्ट में जाइए, आपको मेरे चैनल पे एक ऑप्शन मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, उसमें जाइए और इसकी जो पूरी लिस्ट मैंने बना के रखी सारे चैप्टर्स की, उसका प्रीवियस चैप्टर देख कर आइए। तो ये वाला चैप्टर आपको देखने में आसानी होगी क्योंकि बहुत सारे लोग मेरा ये वाला चैप्टर देखेंगे तो ज़रूर, लेकिन उनको प्रीवियस चैप्टर याद नहीं होगा। तो प्रीवियस चैप्टर का थोड़ा सा मैं आपको समझा देती हूँ। लास्ट चैप्टर में हमने ये देखा था कि हम जो कुंशु था वो हमारे संजय से बात कर रहा था और हमारे संजय से पूछ रहा था क्या तुम्हें ली फेंग का कैरेक्टर तुम्हें अच्छा लगता है? एंड ये बात सुनते हमारा सेंची कहता है कि वेल, हाँ मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। वेल, ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर तो नहीं है, लेकिन ये हॉट ब्लड यूथ है जो कि काफ़ी ज़्यादा रेयर होता है मेन प्रोटागनिस्ट में, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा कि अगर ये तुम रोल प्ले करोगी तो। और आप लोगों को स्टोरी तो याद ही होगी कि लास्ट चैप्टर में मैंने स्टोरी एक्सप्लेन की थी कि जो लोग आई I mean mean, हमारे सेंची एंड कुंशु जिस ड्रामा में एक्ट करने वाले हैं उसकी स्टोरी कैसी है। तो आप लोगों को याद नहीं होगा तो प्लीज़ पहले का चैप्टर देखिए ताकि आपको अच्छा लगेगा। एंड तभी हमारा कुंशु कहता है कि अगर मैं ये प्ले करूँगा तो क्या तुम मुझे एडमायर करोगे? एंड ये बात सुनते हैं हमारा सेंची जो होता है वो कुछ भी नहीं बोलता। एंड अब हमें आगे का सीन दिखाया जाता है। सेंची जो होता है वो सोच रहा था कि ये क्यों चाहता है कि सभी लोग इसे एडमायर करें इतना ज़्यादा। स्कूल बेल सच में इतना ज़्यादा एक्साइटेड है या फिर नर्वस है, ये हमेशा ही ऐसा रहता है। बट क्या इसे कुछ इंकरेजमेंट चाहिए इसके लिए ये कह रहा है? एंड तभी कहता है कि I guess so. And तभी हमारा जो कुंशु होता है वो कहता है कि ठीक है, और वो सोचने लगता है कि मैं इसे यस की तरह एक्सेप्ट कर लेता हूँ। उसके बाद वो लोग एक कैन होता है उसे उठाते हैं एंड दोनों ही एक दूसरे को जो हाथ होता है वो टच हो जाता है। एंड तभी दोनों एक दूसरे को देखने लगते हैं, स्पेशली हमारा कुंशु। एंड तभी हमारा सेंची कहता है ओह ये तुम पहले ले लो। एंड तभी जो हमारा सेंची होता है अब वो हमारे कुंशु को देखने लगता है। एंड कुंशु कहता है कि वेल, ये इनडायरेक्टली किसिंग नहीं हुई। एंड तभी ये बात सुनते हैं हमारा जो सेंची होता है कहता है कि तुम सडनली ये सारी बातें क्यों कह रहे हो? एंड ये बात सुनते हैं हमारा कुंशु कहता है कि अच्छा कि तुम इतना ब्लश क्यों कर रहे हो, क्या हम दोनों ऑलरेडी पहले किस नहीं कर चुके हैं क्या? एंड तभी कहता ओह राइट, तुम जब ड्रंक थे ना तो तुम्हें शायद याद नहीं होगा, लेकिन मैं तुम्हें बता देता हूँ। ओह ये रही हमारी इनडायरेक्टली किस। और उसे उसकी ही कैन वापस करने लगता है जो कि एक कोला की कैन थी। और तभी हमारा जो सेंची होता है सोचने लगता है कि मैं ऑलवेज ये सोचता था कि स्कूल बेल को समझना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन सच में मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना ज़्यादा मुश्किल होगा और वो मुझसे इस तरीके से बिहेव करेगा। सच में कभी कभी ना ये मुझे हार्ड टाइम दे देता है जिससे मैं समझ नहीं पाता कि ये कहना और करना क्या चाहता है। और वो एक फोर्सफुल स्माइल अपने फेस पे रखता है एंड फिर दोनों कहते हैं कि लेट्स गो एंड दोनों अंदर चले जाते हैं। दोनों एक साथ आ रहे थे तभी कोई कहता है कि कुंशु, और ये कुंशु के टीममेट्स में से ही था एंड तभी वो कहता है कि क्या मैं तुमसे प्राइवेट में बात कर सकता हूँ? एंड तभी हमारा सेंची कहता है कि ओके मैं जा रहा हूँ पहले अगर तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे बोल देना। और जो कुंशु होता है वहीं पर रुक जाता है और उसका टीममेट और दोनों बात करने लगते हैं। एंड तभी जो सेंची होता है उसे थोड़ा बुरा लगता है और सोचने लगता है कि हीजैंग को ऐसा लग रहा है कि वो इन लॉन्ग से काफ़ी ज़्यादा रिलेट कर पा रहा है। आई I mean mean, कुछ तो है। और गाइस अगर आप लोग को समझ में नहीं आ रहा तो मैं बता दूँ ये हीजैंग है इनकी टीम का एक मेंबर और जो लॉन्ग आई है जो ग्रीन हेयर वाला पर्सन था वो अपने लीडर की जगह पर किसी और को आने नहीं दे सकता है। और इन इन लोगों का जो लीडर था वो इंजर्ड हो चुका है, वो हॉस्पिटलाइज है बहुत टाइम से और उसी की जगह पर हमारे सेंची को रखा गया है। अगर उसको रिप्लेस ही किया गया है एक तरीके से, क्योंकि अगर वो नहीं आ रहा है तो सेंची हमारा उसे रिप्लेस कर रहा है। अगर वो आ जाता तो मे बी सेंची भी हमारा इस ग्रुप का पार्ट होता, मे बी ये चीज़ एक्सप्लेन तो नहीं की गई है, लेकिन यहाँ पर यही शो किया गया है उसकी लीडर की जगह पर हमारा सेंची आया है, बट एज अ लीडर नहीं आया है, एज अ टीम मेंबर आया है। इसलिए वो सोच रहा था कि जेसिका ने मुझे चूज़ किया और जेसिका ने इसके लीडर को भी चूज़ किया था। आई होप कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, मैं इसके लीडर की जगह तो नहीं ले रहा ना। एंड तभी जो उसका जो टीममेट रहता है हीजेंग बताया गया है, हीजेंग जो रहता है वो एक लंबी सांस लेता कहता है कि वेल I am sorry, जो भी कुछ ही इन लॉन्ग इन किया, वो कभी कभी गुस्सा हो जाता है, इसकी फॉल्ट नहीं है, प्लीज़ वो सब जानबूझकर नहीं कर रहा था, वो बहुत ज़्यादा शॉर्ट टेम्पर्ड है, I am sorry ना। एंड तभी ये बात सुनते ही हमारा सेंची कहता है कि इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, तो प्लीज़ तुम अपोलोजाइज मत करो एंड प्लीज़ उसे बोल देना, इन लोंगई को बोल देना कि शेंचे एक अच्छा पर्सन है, तो उसके साथ ऐसा मिसबिहेव ना करे। तभी जो हमारा खुशी होता है वो क्लेरिफाई करते हुए कहता है कि बट अगर उसे लगता है कि उसे उसकी जगह पे चूज़ किया गया है तो वो गलत सोचता है, ऐसा रीज़न नहीं है, सेंचे को चूज़ करने का ऐसा कुछ भी रीज़न नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि वो सेंचे के अगेंस्ट इस रीज़न से कभी भी नहीं जाएगा। एंड उन दोनों के बीच ये सारी बातें होती हैं। तभी जो उसका फ्रेंड रहता है, ग्रुप मेंबर रहता है, वो कहता है कि सेंचे के ज्वाइन करने से पहले जो हमारी ओरिजिनल टीम थी उसमें सिर्फ चार लोग थे एंड प्लस वोशिंग भी था। अब हमें वो सारी चीज़ें बताता है और कहता है कि इन लॉन्गई, वोशिंग एंड मैं, हम तीनों एक ब्रदर जैसा थे। हम लोग जूनियर हाई स्कूल से एक साथ थे। हम लोग हमेशा एक ड्रीम देखा करते थे कि हम लोग अपने रॉक बैंड बनाएंगे। एंड फिर गुचाओ कंपनी ने हमें एक साथ देखा और हमें साइन कर लिया। हमें डेब्यू करने का एक अच्छा खासा मौका मिला, लेकिन अनएक्सपेक्टेड था कि वोशिंग का सडनली एक कार एक्सीडेंट हो गया और उसके बाद सब कुछ बिगड़ गया। वो काफ़ी ज़्यादा इंजर्ड हो गया।
उसके बैकबोन में काफ़ी ज़्यादा इंजरी आ चुकी है एंड वो अब बिस्तर पे पड़ा हुआ है। सिक्स मंथ हो चुके हैं एंड अभी भी वो ठीक नहीं हुआ। एंड इसीलिए जेसिका ने डिसाइड किया कि उसे रिप्लेस किया जाएगा तुम्हारे फ्रेंड से। तभी कुंशु कहता है लेकिन इसमें सेंची का तो कोई फॉल्ट नहीं है ना। एंड तभी उसका जो फ्रेंड रहता है वो कहता है कि मैं समझ सकता हूँ, लेकिन ये सही नहीं है। लेकिन एंड लोंगई भी ये सारी चीज़ें नहीं समझ पा रहा है, इसलिए उसने सारा गुस्सा सेंची पे निकाल दिया। बट एटलीस्ट प्लीज़, उसने जानबूझकर कुछ नहीं किया, बस उसने अपना गुस्सा निकाला, प्लीज़ उसे माफ़ कर दो। एंड तभी हमारा जो कुंशु तब कहता है ऑल राइट, सेंची ये सारी चीज़ों के बारे में नहीं जानता, तो लीव it, ये सारी चीज़ें जाने दो। एंड तभी उस कुंशु जो होता है वो जाते हुए कहता है कि I hope इस मैटर का फिर से तुम मेंशन नहीं करोगे। एंड वो वहाँ से जाते वक्त फिर एक बार कहता है कि जब से ये सारी टीम ज्वाइन की है, मैंने मैंने ये टीम ज्वाइन की है ना, मुझे लगता था कि इस टीम में कुछ अननेसेसरी चीज़ें हैं, लेकिन तुम्हें पता है कि सारी चीज़ों को कैसे हैंडल करना और किससे किस तरीके से लेके जाना है, है ना। उम्मीद करता हूँ कुछ इसमें बुरा और ज़्यादा नहीं होगा, इंक्लूड नहीं करोगे। इन दिस केस प्लीज़ अपनी टीम का केयर करना और अपने लीडर का भी केयर करना, समझे तुम। एंड हाँ, मैं नहीं चाहता कि कोई भी पर्सन किसी दूसरे का गुस्सा किसी दूसरे पे निकाले, वरना तुम जानते हो ना। एंड फिर दोनों दूसरी तरफ मुड़ जाते हैं। आई I mean mean, उसका जो टीम मेंबर रहता है वो दूसरी तरफ जाता है और उसका जो कुंशु रहता है वो दूसरी तरफ जाता है। एंड तभी वो कहता है कि I am very sorry about your friend, but इसमें सेंची का भी कोई गलती नहीं है, एंड प्लीज़। एंड फिर अब सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर कोई कहता है कि nice pose, oh that's nice pose. And फिर क्लिक की आवाज़ आती है और फिर ये सारे बास्केटबॉल टीम का आई मीन जो ड्रामा होने वाला था उसका फ़ोटोशूट चल रहा था और सबका एक एक करके फ़ोटोशूट चल रहा था। अब हमें इंग लोंगई का दिखाया जाता है, इंग लोंगई एज ए सी यंग दिखाया जाता है जो कि टीम का कैप्टन है, जो कि स्ट्रीट बॉक्स जो कि स्ट्रीट बास्केटबॉल टीम का कैप्टन है और इसकी स्ट्रीट बास्केटबॉल जीनियस कहा जाता है। वो थोड़ा सा नक्शा टाइप का है लेकिन उसकी प्लेइंग स्किल काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, लेकिन वो सारी चीज़ों को ठीक से समझ नहीं पाता। एंड फेंग यून का जो नाम है वो एज ए वेन चेन चू चूज़ किया जाता है, I mean when चू के लिए उसका नाम लिया गया है। एंड वो यूलिन यूनिवर्सिटी का बास्केटबॉल टीम मेंबर है जो कि इंट्रोवर्ट है और कभी-कभी अपना थोड़ा सा नक्शापन भी दिखा देता है। एंड उसके बाद जेंग ही चुना गया है एज ए हैन यू जो कि यूली यूनिवर्सिटी का बास्केटबॉल टीम मेंबर है, जो कि कैप्टन। कभी उसकी टीम लैक भी करती है एंड इसकी वजह से उसके बाहर जो आउटसाइडर है उसे हमेशा टॉन्ट करते रहते हैं, लेकिन इन सभी चीज़ों के बावजूद भी कैप्टन हान रुई की वजह से ये टीम को लीड किया जाता है। हान रुई जेंग ही को चूज़ किया गया है इस कैरेक्टर के लिए। And Kunshu as a Lang Lang इली जो कि यूली यूनिवर्सिटी का फ्रेशमैन है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अकेला रहता है और रिजर्व टाइप का पर्सन है। जो कि मैंने कहा था ना इसके बारे में हमारा सेंचे ने कहा था कि वो हॉट ब्लडेड ब्लड है, आई मीन यंग यूथ है, वो शॉर्ट टेम्पर्ड है, लेकिन ज़्यादा पॉपुलर ना होने की वजह से फिर भी वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव एंड अट्रैक्शन का पार्ट रहा है इस स्टोरी का। सो, इसीलिए हमारे सेंचे को ये स्टोरी में सबसे अच्छा हमारी कुंशु का रोल लगा था। एंड तभी हमें ये भी बताता है परफेक्ट फेस, नेचुरल फेस, इसकी नेचुरल आईलाइन है, इसका मेकअप कैसे किया जाए एंड ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं। एंड फिर हमें बताता है हाई स्कूल में वो हमेशा ब्राइट रहा करता था, जूनियर टीम का स्टार था वो। एंड फिर उसके बाद उसने कभी भी बास्केटबॉल फिर से नहीं खेला क्योंकि उसकी ट्रैजिक कुछ हो गई थी, जो कि मैंने ऑलरेडी बताया था कि वो किसी टीम से हार गया था, ब्ला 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 टाइप्स। एंड फिर उसके बाद हमें कुछ दिखाया जाता है हमारे सेंसे का, जहाँ पर जो मेकअप आर्टिस्ट होते हैं वो कहते हैं कि वाओ इसका नेचुरल कर्ल है, अब इसको स्ट्रेट कैसे किया जाए, क्या हम लोग स्ट्रेट कर सकते हैं स्ट्रेटनर से। एंड तभी जो गर्ल होती है कहती कम ऑन यार, इसकी हेयर जो है ये काफ़ी ज़्यादा अलग अलग है, वॉश करने के बाद भी हम लोग इसको ठीक नहीं कर पा रहे, इसका जो कर्ल है उसे स्ट्रेट करने के बाद भी मतलब टू डेज़ तक ही इसका स्ट्रेट रह सकता है और ज़्यादा नहीं रह पा रहा है। ओ गॉड, हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। एंड हमारा जो सेंचे है उससे भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी ये सारी चीज़ें सुनने के बाद, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकता था क्योंकि उसका फेस काफ़ी ज़्यादा नेचुरल था एंड उसके साथ साथ उसका जो कर्ल था वो भी नेचुरल था। एंड सेंचे का रोल हमें बताया जाता है सेंचे एज ए हुआंग जैन है। हैंग जैन जो है यूली यूनिवर्सिटी का फ्रेशमैन है, लैंगफी का रूममेट है एंड उसमें काफ़ी ज़्यादा बताया गया है कि ये काफ़ी ज़्यादा एडमायर करता है हान रुई को एंड ये काफ़ी ज़्यादा इंकरेज करता है लैंगी को ज्वाइन करने के लिए टीम एंड ब्ला ब्ला ब्ला, बहुत सारी स्टोरी होने वाली है। एंड फिर हमें ये कुछ और बातें बताई जाती है, that's why I hate natural curls. मैं जब एक हेयर स्टाइलिस्ट हूँ फिर भी मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं, क्योंकि हमारी कुंश आई मीन हमारे सेंची का जो हेयर था वो कर्ल था वो स्ट्रेट ही नहीं हो रहा था इतनी बार स्ट्रेटनर यूज़ करने के बाद भी। एंड हमारा जो सेंची था वो सोच रहा था ब्रो तुम्हें नहीं लगता कि किसी ऐसे पर्सन के सामने नहीं करना चाहिए जिसके ऑलरेडी नेचुरल कर्ल हो, यार मेरी भी डिग्निटी है, तुम ऐसे कैसे कर सकते हो। लेकिन वो बोल नहीं सकता था मेकअप आर्टिस्ट के सामने। एंड तभी वो लोग कहते हैं कि हम लोग क्यों ना इसका जो हेड है वो शेव कर दे। एंड हमारा सेंची भी लाइक व्हाट the hell, वो कैसे ऐसे कर सकते हैं। एंड तभी उसका जो एक मेकअप आर्टिस्ट था कहता है हे किड, ये सच में काफ़ी शॉक हो गया। वो इसमें थोड़ा शेविंग के साथ साथ हम लोग थोड़ा हेयर स्टाइल भी कर देंगे तुम्हारे हेड को, कैसा लगेगा, for example flower design, heart shape, sunshine boy.
ये मैच मैच करेगा ना, और डिसअपॉइंट तो हम लोग नहीं करेंगे तुम्हें। एंड अब हमें हमारा कुछ दिखाया जाता है जो कि अपने फ़ोन में कुछ चेक कर रहा था, जिसमें लिखा था स्टूपिड इडियट। एंड तभी उसमें मैसेज था hey I am going to have my head shave. And ये बात सुनते ही हमारा जो सेंसे होता है, आई मीन हमारा जो कुंशु होता है, वो स्माइल करने लगता है और हंसने लगता है और कहता है कि मैं देखने के लिए काफ़ी ज़्यादा बेताब हूँ। एंड वो मैसेज भी कर देता है। अब हमें आगे का सीन दिखाया जाता है। अब हमें चाइना की एक यूनिवर्सिटी दिखाई जाती है जिसका जलरीन यूनिवर्सिटी गेस्ट हाउस दिखाया जाता है, जहाँ पर कुछ लोग कहते हैं वाओ, मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ब्रदर बीट्स का फिल्मिंग लोकेशन जलीन यूनिवर्सिटी होगा, वाओ। एंड वो लोग काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं और ये कोई हमारा सेंसी होता है और कहता है वाओ, हम लोग सेम रूम में है एंड इस रूम से ओशन का व्यू तो देखो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। एंड हमारा सेंचे एंड कुंशु एक साथ एक रूम में थे। एंड तभी कुंशु हमारे सेंचे को बाहर का व्यू देखते हुए सोचने लगता है कि हम दोनों एक साथ सेम रूम को शेयर कर रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अपने फियांसे को हनीमून पर लेकर आया हूँ और हम दोनों एक साथ हनीमून मनाने आए हैं, जो कि व्यू काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। एंड तभी वो कहता है कि क्या तुमने अच्छे तरीके से देख लिया, क्या तुम्हारे लिए इतना इनफ है? एंड तभी हमारा जो सेंचे होता है वो कहता है कि नहीं, मुझे थोड़ा और देखना है। अगर मैं एक इनविजिबल पर्सन नहीं हूँ तो तुम भी एक दिखावे की चीज़ नहीं हो, है ना? मतलब मैं एक इनविजिबल पर्सन हूँ और तुम एक दिखावे की चीज़ हो। हो तभी हमारा सेंसे कहता है कि thanks to my hair stylist who spare my hair Amitabha, thank you so much. उसने मेरा हेयर मुझे छोड़ दिया, उसने शेव नहीं किया, अदरवाइज मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। और वो थक कर वहीं बेड पर लेट जाता है और कहता है मैं सोच रहा हूँ कि जिमिन को भी ये सारी चीज़ें फेस करनी पड़ी होंगी, मतलब जब उसने फर्स्ट टाइम ज्वाइन किया था ऐसे किसी कास्ट को, और वो जिमिन के बारे में सोच रहा था। ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ कि जिमिन जो है वो हमारे कुंशु का, आई मीन हमारे सेंसे का कज़न ब्रदर है, तो आप लोगों को याद होगा, ये मैंने बताया है। सेंसे हमारा सीलिंग की तरफ देखने लगता है और कहता है no luxury hotel, suite, no assistant and no security following him everywhere. तो ये सारी चीज़ें हर एक पर्सन को स्टार्टिंग में होती हैं कि जब आप किसी चीज़ को, किसी भी ग्रुप को ज्वाइन करते हो तो स्टार्टिंग में आपके पास सिक्योरिटी या फिर कुछ भी नहीं होता है। वो जिमिन के बारे में सोच रहा था एंड वो कहता है एट द टाइम जब मैंने ये सारी चीज़ें देखी तो मैं भी समझ सकता हूँ कि उसने भी सेम ऑर्डिनरी सीलिंग देखी होगी स्टार्टिंग में, है ना? हर चीज़ कैसे, हाउएवर। एंड तभी वो हमारे कुंशु की तरफ देखने लगता है। कुंशु की बॉडी दिख रही थी, आई I mean mean, जो ग्लास था वो पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंट तो नहीं था, लेकिन उसे हमारी कुंशु की बॉडी शेप दिख रही थी और कहता है कि कुंशु, कुंशु मेरे साइड है। और तभी अब सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर हमें कुछ चीज़ें सुनाई जाती हैं, जहाँ पर कहता है ग्रुप ए जो होगा वो इंडोर में होगा रेडी सीन वन के लिए।
लेंगली एंड हुआंग जैंग, तुम्हारा फर्स्ट पोजीशन ये रहेगा तो अपनी पोजीशन ले लो। एंड सभी लोग अपनी पोजीशन ले लेते हैं, शूटिंग स्टार्ट की जाती है, एक्शन। एंड अब ये फर्स्ट सीन होता है जहाँ पर हमें सीन दिखाया जाता है। फर्स्ट सीन में ये होता है कि पहली बार मुलाकात होगी हुआंग जैन एंड लेंग ई की। एंड उसके हुजैंग जो होगा वो उसको डोर की तरफ पुश कर देगा ज्योमेट्री की तरफ। एंड जो डोर होगा एक्सीडेंटली लेंग ली के पास जाएगा एंड उसके बाद लेंग ली उसे ग्रीट करेगा एंड उससे माफ़ी भी मांगेगा। ऐसा कुछ सीन था। एंड सोचने लगता है कितना ज़्यादा नर्वस हूँ मैं। और जो हमारा सेंचे होता है वो डोर पर होता है। हमारा जो सेंचे होता है वो डोर को पुश करता है और कहता है हेलो। एंड उसके बाद हमें हमारा कुंशु दिखाया जाता है जिसके सर पे लगता है बैंग। तो सीन यही था गाइस, मुझे ड्रामास के नेम नहीं याद है, मैं मेन कैरेक्टर को ही नाम लेकर चलूँगी तो आप लोग याद रखिएगा। सीन सीन कुछ ऐसा था कि हमारा जो सेंचे है वो डोर को पुश करके खोलेगा और जो कि हमारे कुंशु के सर पे लगेगा बैंग, जो कि अभी सीन शूट हुआ है। एंड जैसे ही हमारे सेंचे ने डोर को पुश करके खोला वो कुंशु के सर पे लगा और कुंशु ने गुस्से में आके डोर को बंद कर दिया। एंड तभी जो हमारा कुंशु होता है, आई मीन हमारा सेंचे होता है, कहता है नो, क्या मैंने डोर को हार्ड पुश कर दिया क्या, उससे सच में चोट लग गई, बट अब मैं क्या अब मैं क्या करूँ, डायरेक्टर डायरेक्टर अभी कट बोलेंगे, ये कितना ज़्यादा एम्बेरसिंग है ना। और उसे काफ़ी ज़्यादा बुरा लग रहा था। एंड तुरंत हमारा जो कुंशु होता है वो डोर को ओपन करता है। एंड तभी हमारा जो सेंची होता है कहता है कि सॉरी सॉरी, क्या मैंने सच में तो ज़ोर से हिट कर दिया क्या तुम्हारे सर पे इस डोर को। एंड तभी हमारा जो कुंशु होता है वो दूसरी तरफ देखता है और सेंची जो होता है वो भी नोटिस कर लेता है कि हमारा कुंशु दूसरी तरफ देख रहा है और सोचने लगता है कि मुझे कंटिन्यू करते रहना चाहिए, लगता है मैंने सच में से ज़्यादा ही हिट कर दिया था। एंड तभी हमारा जो सेंची होता है वो स्माइल करते हुए कहता है कि hi, I am Hujang from department economic and management department से मैं हूँ। और वो स्माइल करते हुए ग्रीट करता है। एंड तभी हमारा जो कुंशु होता है कहता है कि फैंगली। एंड वो उसकी तरफ देखने लगता है और तभी हमारा जो सेंची होता है कहता है finally finally back on track हो। मैं तो डर के मारे मर ही जाता अगर ये सारी चीज़ें ऐसे चलती रहती। मैंने सेंची को तो खुशी के आंसू ही आने लगते हैं। तभी डायरेक्टर कहता है गुड कट। एंड तभी हमारा जो सेंची होता है कहता है कि फाइनली ये सारी चीज़ें हो गई। एंड सच कहूँ ये हमारे मेरी लाइफ की बेस्ट चॉइस थी। ओ एंड तभी जो कुछ गर्ल रहती है वो आती है एंड कहती है that's was a smooth shot. And तभी जो गर्ल रहती है दूसरी कहती है कि क्या तुम्हें कुछ और चाहिए, तुम्हारी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। एंड उससे बातें करने लगती है एंड उसके सामने स्क्रिप्ट लेकर आई थी। एंड तभी हमारा जो सेंची होता है कहता हो प्लीज़ मेरा मजाक मत उड़ाइए। एंड तभी वो कुंशु के पास जाता कहता कुंशु क्या तुम ठीक हो, क्या तुम्हें चोट लग गई क्या? <laughs> तभी हमारा जो कुंशु होता है वो टर्न होता है और अपने सर पे लगी हुई चोट को दिखाता है। एंड तभी हमारा सेंची कहता है कि सॉरी ना, आई प्रॉमिस मैं फिर से कभी भी नहीं करूँगा, मैं फिर से कभी इतना ज़ोर से हिट नहीं करूँगा। और तभी हमारा सेंची सोचने लगता है कि हमारा फर्स्ट टाइम फिल्मिंग था बट ये कितना ज़्यादा डिफरेंट है ना, कुंशु सच में काफ़ी ज़्यादा अलग है। ये अलग है हम दोनों के बीच में, superstar A and superstar follower, wow. And Jilin university का कैंटीन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कुछ बातें चल रही होती हैं एंड जहाँ पर कहते हैं हे हे क्या तुमने सुना बजर बीट का सेट लगा है जिलिन पर। एंड तभी जो दूसरा बंदा होता है कहता है वाओ, तो वहाँ के लोग जो हैं वो कितने ज़्यादा गुड लुकिंग है ना, काफ़ी ज़्यादा एक्टिंग अच्छी स्किल है उनके पास। एंड तभी तीसरा कहता है हाँ मैंने देखा उनकी जो अपीयरेंस थी वो काफ़ी ज़्यादा आई कैची थी, ओह गॉड मैं तो पागल होते जा रहा हूँ इस ड्रामा के लिए। एंड तभी वहाँ पर एक गर्ल आती है कहती कुंशु तुम्हारा अच्छे तरीके से हो गया ना, तुम्हारा बहुत अच्छे तरीके से जो एक्ट है ना, तुम्हारा कैरेक्टर बहुत अच्छे तरीके से पोर्ट्रेट किया गया है। लैंग लैंगली सच में काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। एंड वो हमारे सेंची एंड कुंशु के साथ बैठी होती कैंटीन में। कुंशु कहता है कि उसे बहुत अच्छे से पोर्ट्रेट किया गया है, इसलिए मैं उसको बहुत अच्छे तरीके से कर पा रहा हूँ। वो सच में ये रोल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड फिर एक आवाज़ आती है can I join you. And जो गर्ल होती कहती है ऑफकोर्स तुम यहाँ पर बैठ सकते हो। और ये और कोई नहीं रहता है, इस बंदे का नाम हमें ऑलरेडी बताया जा चुका है, इसका नाम फेंग रहता है। फेंग जो रहता है वो ऑफकोर्स हमारे कुंशु की तरफ काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट है, मैंने आपको वो फर्स्ट टाइम में ही बताया था। जो फेंग रहता है वो, वो आता है और कहता है कि कुन, और वो वहीं पर रुक जाता है और उसकी नज़र जाती है हमारे सेंची पर, जो कि एक दूसरे को खाना शेयर करते हैं, अपना फूड शेयर कर रहे थे। हमारा जो कुंशु है वो अपने प्लेट में से निकाल के वो सेंची के प्लेट में देते जा रहा था। एंड तभी जो फेंग रहता है वो उसको ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा बुरी लगती है। उसकी आंखों में हमारा कुंशु एंड सेंची बहुत ज़्यादा चुभ रहे थे, स्पेशली हमारा सेंची, क्योंकि ऑफकोर्स कुंशु तो चुभेगा नहीं क्योंकि कुंशु से उसको प्यार हो चुका है। हमारा सेंची स्माइल करते हुए खा रहा था और जो कुंशु होता है वो उसे देख रहा होता है। एंड यहीं पर हमारा चैप्टर खत्म हो जाता है। I hope guys आप लोगों को ये चैप्टर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आई तो like share and channel subscribe कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी यू सून।